हेलो व्यूअर्स, Annie's kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाते हैं wheat flour sticks. इसका मेन इंग्रेडिएंट गेहूं का आटा है जो कि घर में हमेशा ही रहता है, तो इसलिए आप इसे कभी भी आसानी से बना सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
देखिए कितने Crispy और मज़ेदार बने हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। सबसे पहले एक पैन लेते हैं और इसको गरम करके इसमें हम ये एक कटोरी मैंने आटा लिया है, गेहूं का आटा, इसको हम ड्राई रोस्ट करेंगे। मीडियम फ्लेम पे लगभग तीन से चार मिनट तक इसको हमने ड्राई रोस्ट करना है। इसका हमने कलर चेंज नहीं करना है, सिर्फ जब इससे खुशबू आने लगे तो हमने रोस्टिंग बंद कर देना है। इसमें लगभग तीन से चार मिनट तक लगते हैं। ये आटा भून चुका है। अब इसको हम बोल में पलटते हैं और पूरा ठंडा करने के लिए रखते हैं। आटा हमारा पूरी तरह से ठंडा हो चुका है। अब हम इसमें डालते हैं धनिया पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, नमक, थोड़ा सा चुटकी भर मीठा सोडा। अगर आप ना डालना चाहें तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। और ये चिली फ्लेक्स, चिली फ्लेक्स नहीं है तो नॉर्मल चिली पाउडर भी आप डाल सकते हैं। और ये मैंने डाला है धनिया की पत्तियां बारीक कटी हुई, हरी मिर्च बारीक कटी हुई, और ये अदरक और लहसुन, अगर आप लहसुन नहीं डालना चाहें तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। प्याज भी बहुत बारीक काट के मैंने रखा है यहाँ पे, इसको भी डाल देते हैं। अगर आप प्याज ना डालना चाहें तो आप इसको भी स्किप कर सकते हैं। और ये मैंने शिमला मिर्च बारीक काट के रखी थी, इसको भी मैंने डाल दिया है। इसके अलावा आप इसमें गाजर भी बारीक काट के डाल सकते हैं। अभी मेरे पास गाजर नहीं है इसलिए मैंने इतनी ही सब्जियां डाली हैं। इसको हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और जैसे नॉर्मल आटे का हम डो बनाते हैं रोटी बनाने के लिए, उसी तरह से हमने इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका डो तैयार करना है। बहुत ढीला नहीं होना चाहिए डो। डो तैयार हो गया है, बहुत ढीला नहीं होना चाहिए। ये देखिए, अब इसको हम इसको ढक देते हैं और दस से पंद्रह मिनट तक ऐसे ही छोड़ देते हैं। आटा तैयार है। चलिए अब इसको हम दो भागों में डिवाइड कर लेते हैं।
दोनों पार्ट्स के हमने स्मूथ बॉल बना लेने हैं ऐसे, और इसको अब हम इसमें बेलेंगे। आप इसको बेलने के लिए सूखे आटे का भी हेल्प ले सकते हैं। थोड़ा सा उसमें आप आटे में इसको लपेट लीजिए और इसको थोड़ा सा फ्लैट करके अब इसको हम बेलेंगे। मैंने इसको लंबाई में बेला है क्योंकि हमने इसका रेक्टेंगुलर शेप निकालना है, तो इसलिए पिज़्ज़ा कटर या फिर नाइफ की हेल्प से आप साइड से इसको निकाल दीजिएगा और साथ में इधर की तरफ से भी, ताकि हमारा जो ये बीच का पोर्शन है वो रेक्टेंगुलर रहे, ताकि हमने इससे अच्छे से नीट sticks निकालने हैं। अब सारे sticks को हम दूसरी प्लेट में रख देते हैं और जितना भी हमने आटा बनाया है पहले सबके sticks निकाल लेते हैं। मैंने सारे sticks तैयार कर लिए यहाँ पे। अब हम इनको फ्राई करेंगे। लेकिन आपको एक बात बताना चाहूँगी कि अगर आपको अभी ज़रूरत नहीं है तो आप इनको as it is freezer में रख सकते हैं। इनको आप तीन चार दिन तक फ्रिज में ऐसे ही रख सकते हैं freezer में, और जब आपको ज़रूरत हो तब आप इसको निकालिए, दस मिनट तक बाहर रखिए, उसके बाद आप इसको फ्राई कर सकते हैं। मैंने पैन में ऑयल गरम करने के लिए रखा है। ऑयल गरम हो चुका है। चेक करते हैं एक छोटा सा पीस डाल के, तो ऑयल तैयार है। अब हम ये जो हमने sticks काटे हैं इनको हम धीरे धीरे एक एक करके फ्राई करने के लिए इसमें डालते जाते हैं। फ्लेम को मीडियम रखना है, बहुत ज़्यादा ओवर क्राउड नहीं करना है। जितना इजीली आ जाए एक बार में हम उतना ही फ्राई करेंगे। बस अब हम इसको फ्राई करेंगे लगभग ढाई से तीन मिनट तक। फ्लेम को हम मीडियम पे ही रखेंगे, लो मीडियम पे, क्योंकि अगर हम इसको बहुत हाई फ्लेम पे फ्राई कर देंगे तो ये बाहर से तो पक जाएंगे मगर अंदर से कच्चे रहेंगे।
बीच बीच में थोड़ा पलटेंगे ताकि दोनों तरफ अच्छी तरह से सिक जाए। ये देखिए sticks बिल्कुल तैयार हो गए हैं। अब हम इनको निकाल लेते हैं। देखिए मैंने इनकी थिकनेस एक सेंटीमीटर से थोड़ा कम रखा है। चलिए बाकी बचे हुए sticks को भी हम फ्राई कर लेते हैं। ये भी तैयार हो गए हैं, इनको भी निकाल लेते हैं।
हमारे व्हीट sticks बनकर तैयार हैं। इसको मैंने अपने ग्रीन चिल्ली सॉस के साथ सर्व किया है। तो चलिए इसको टेस्ट करके देखते हैं। बहुत ही मज़ेदार बने हैं। आप भी इसे ट्राई कीजिए और कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए कि आपको कैसा लगा।